तो देखा कि दूद मागोंगे तो खीर देंगे, कश्मीर मागोंगे तो चीर देंगे, अरे ये वाला topic है, चलो इसी तरह से करो, आप उस debate को ध्यान से देखिए, ध्यान से देखिए, माल लिजे कि आप मोदी समर्थक ही हैं, क्या वो उस debate में आपको तरह तरह की सुचनाएं दी जा रही है, एक समर्थक का भी अपना एक सेल्फ रेस्पेक्ट होता है कि वो चीजे जानना चाहता है तो क्या वो मीडिया आपको धंग से बता रहा है, आपका सेल्फ रेस्पेक्ट बढ़ा रहा है, वो दरसल आपको इंसल्ट करता है रोज, कि आप उनके एक अपने पडोस के मुसल्मान को वो हमेशा दुश्मन के रूप में देखना सिका रहा है मैं साफ साफ कहता हूँ और इसको आप नोट कर लेजिए और ये बात मैं लड़कियों से कहना चाहता हूँ कि भाई देख लेना जो लड़का किसी समाज से नफरत करता हो उना अच्छा पती बन सकता है न प्रेमी बन सकता है न भाई बन सकता है देख लेना ऐसे किसी लड़की से IT सेल वाले से शादी मत कर लेना भाई बता रहा हूँ ध्यान से पता चला कि दहेस तो नहीं देना चाहिए माबापने चोरी छुपे कुछ पैसा दिया लाखों रूपे भी गए और मिल गया नफरत करने वाला तो वो प्रेमी नहीं हो सकता है मुखेत बहुत जरूरी है दोस्त मिट्टी से भी और इंसान से भी ऐसा नहीं हो सकता कि एंसान से मुखेत ना करो आईटी सेल के प्रभारी हैं विक्की मित्तल फेस्बुक पे उन्होंने क्या लिखा कि गोटसे जी की पिस्टॉल की निलामी करवादी यह पता चल जाएगा देशवक्ते की आतंगवादी थे हम यहां पर आ गए हैं गांधी को मारने वाले के लिए ताली बजा के आप प्रभुष्तान नहीं बना सकते नहीं बना सकते हो आप जिस देश में गांधी के हत्यारे को देशवक्त कहा जा रहा है तो गांधी क्या आतंगवादी थे अब हम यहां पर आ गए हैं क्या हम आपने उनको वोट दिया तो इसकी सजा इतनी दी जाएगी आपको कि आपको प्रभुष्तान मंतरी को लेकिन उसके बदले में आपको उस जुंड में बदला जा रहा है कि आप गांधी के हत्यारे को बोट से जी कहें थोड़ा सावधान रहिए हो क्या रहा है इस देश में और वो फेस्बुक पे लिख रहे हैं यह कभी हुआ था कभी नहीं हुआ था क्योंकि यह पॉलिटिक्स आईटी सेल और मीडिया यह मान के चलता है कि आपने अपनी बुद्धी स्थगित कर दिया आप में बुद्धी नहीं है मैं नहीं मानता है मैं उनके वोटर को बहुत सम्मान से दियान तो मुझे मालूम है कि वो एक अलग तरीके से सोच रहे हैं लेकिन उनसे वो चुकि उनको वोट देते हैं उनसे बदला नहीं लिया जाना चाहिए उनको सजा किस बात की दी जारी है कि उनसे ये कहा जा रहा है अब चुकि तुम उनको वोट देते हो तुम अब मुसल्मानों से नफरत करने लोगे हो तो चलो अब गोटसे को भी गोट जी जीएगा ये शर्म की बात है कि हमारे देश में गांधी की हत्या होई है और ये उससे भी जादा शर्म की बात है कि एक राजनितिक दलका कारेगर तक फेस्वुक पे लिख रहा है गोशी जी कि पिस्टॉल निलामे कीजिए तो खरीदने वाले लोग आ जाएंगे और उसक कोई कीमत नहीं है उनकी लाठी की उस लाठी को उन्होंने कभी किसी पर नहीं चलाई तो ये मत होने देना हाला कि अब देर हो चुकी है अब तुम्हारे पास करने के लिए कुछ है नहीं फिर भी बता रहा हूं कि आपको एक रोबोट में बदल दिया गया है गलत गलत पिर आप सुबोत कुमार सिंग को मार के आओ उसे भी इंसाफ नहीं मिला सुबोत कुमार सिंग को भी इंसाफ नहीं मिला पहलू खान को भी इंसाफ नहीं मिला ये आप समझ रहे हो कि क्या हो रहा है समझ रहे हैं इस बात को अच्छे से समझ येगा गुसे में मत समझेगा कोई फाइदा नहीं है दोस्तों इसलिए आपका मीडिया जो है मैं थोड़ा भटक के कह रहा हूं कहना जरूरी है फिर मौका नहीं मिलेगा आपसे आपका मीडिया अब आपसे बदला ले रहा है जब तक आप अपने आपको अलर्ट नहीं करेंगे एक्टिव नहीं करेंगे ये मैं क्यूं कहता हूं कि आप इन अखबारों को पढ़ना बंद कर दीजे इन ट्यानलों को देखना बंद कर दीजे और पैसा प्रधान मंतरी रहत कोश में दे दीजे ये मैं इसलिए इस उमीद में खहता हूँ कि आप दबाओ डालेंगे तब ही मीडिया स्वतंत्र होगा तब ही मीडिया स्वतंत्र होगा और एक बात जान लिजेगा मीडिया की स्वतंत्रता हमसे अपनी नौकरी के लिए नहीं कह रहे है आपके लिए कह रहे है जब मीडिया नहीं होगा आप नहीं होगे क्योंकि आपकी आवाज नहीं होगी आप चार दिन के लिए अपने कमरे में बंद कर लो भर को बोलो नहीं आप ये कर के दिखा दो और फिर सोचना कि 46 दिन से कश्मीर के लोग कैसे रह रहे हैं थैंक यू